नमस्कार, झारखंड की ताजा खबरों में आप सबों का स्वागत है। आइए जानते हैं आज की मुख्य बड़ी खबरों को।
झारखंड में प्लास ब्रांड और फूलो झानो आशीर्वाद अभियान से बदल रही महिलाओं की तस्वीर, सी एम ने दिया ये निर्देश। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने ग्रामीण विकास विभाग की समीक्षा के दौरान आवास योजना से जरूरतमंदों को आच्छादित करने का आदेश दिया। मुख्यमंत्री ने कहा कि पंद्रह अक्टूबर तक सभी जरूरतमंदों को योजना का लाभ दें। मनरेगा की योजनाओं को बेहतर ढंग से लागू करें। पोटो हो खेल मैदान को पूरा करने में कोई देरी ना हो, इस दिशा में कार्य करने की आवश्यकता है। फूलो झानो आशीर्वाद अभियान की समीक्षा के दौरान कहा, हमें महिलाओं को हड़िया दारू निर्माण और बिक्री कार्य से दूर कर सम्मानजनक आजीविका से जोड़ना है। इस दौरान इन्हें प्लास ब्रांड से जोड़ने का निर्देश भी दिया। झारखंड में गुलाब का असर, अगले चौबीस घंटे तक आंधी बारिश की चेतावनी। चक्रवाती तूफान गुलाब का झारखंड की राजधानी रांची समेत राज्य भर में खासा असर देखने को मिल रहा है। पिछले चौबीस घंटों के दौरान राज्य के कई इलाकों में मध्यम से तो कई जगह भारी बारिश हुई है। इससे सामान्य जनजीवन प्रभावित भी हुआ है। रांची स्थित भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया, अगले चौबीस घंटे में राज्य में कुछ स्थानों पर भारी बारिश से अति भारी बारिश हो सकती है। झारखंड के सी एम Hemant Soren किसान क्रेडिट कार्ड को लेकर क्यों हुए नाराज और पशुधन योजनाओं को लेकर क्या दिया निर्देश, आइए जानते हैं। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने रांची के प्रोजेक्ट भवन सभागार में केंद्र एवं राज्य प्रायोजित योजनाओं की समीक्षा के दौरान कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग को यूरिया और अन्य खाद की उपलब्धता सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। इसके साथ ही कृषि की स्थिति को और बेहतर करने को कहा। उन्होंने धनबाद के उपायुक्त को बंद हो चुके माइंस में जमा पानी का उपयोग सिंचाई के लिए करने को कहा। किसान क्रेडिट कार्ड जारी करने की धीमी गति पर मुख्यमंत्री ने नाराजगी जताई। उन्होंने कहा कि हर किसान के हाथ में किसान क्रेडिट कार्ड होना चाहिए, यह किसानों के लिए बेहद जरूरी है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने निर्देश दिया कि सभी जिले के उपायुक्त के सी सी निर्गत करने का कार्य को गंभीरता से लें, बैंक के साथ समन्वय बनाकर कार्य करें। जिस जिले में के सी सी की स्थिति ठीक नहीं है वहां बेहतर ढंग से कार्य करने की आवश्यकता है। नए किसानों को भी योजना से जोड़ें। सभी उपायुक्त हर सप्ताह बैंक प्रबंधन के साथ बैठकर अड़चनों को दूर कर किसानों को के सी सी का लाभ दें। इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस तक सभी किसानों को के सी सी से आच्छादन सुनिश्चित करें। यह राज्य सरकार की महत्वपूर्ण योजना है। झारखंड के मुख्यमंत्री ने कहा कि कई जिलों में पशुधन योजना की प्रगति संतोषजनक नहीं है। सभी उपायुक्त पशुधन विकास योजना के संदर्भ में जिला पशुपालन पदाधिकारी के साथ बैठक कर लोगों को योजना का लाभ दें। समूह में भी पशुपालन करने वालों को सहयोग दें। इसके लिए क्लस्टर के तौर पर कार्य करें। योजना को लेकर चतरा ने बेहतर कार्य किया है, उसका अनुसरण सभी जिला करें और बेहतर परिणाम सामने लाएं। झारखंड के पच्चीस सौ सहायक पुलिसकर्मी अपनी मांगों को लेकर आंदोलन पर अड़े।
झारखंड के सहायक पुलिसकर्मी इस बार आर पार की लड़ाई के मूड में है। बारह नक्सल प्रभावित जिलों में संविदा के आधार पर बहाल पच्चीस सौ सहायक पुलिसकर्मी अपनी मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। महिला पुलिसकर्मी बच्चों को गोद में लेकर डटी हुई है।
हैं।
आप सबको बता देना चाहता हूं कि पुलिसकर्मियों ने रांची के मोरहाबादी मैदान को अपना आशियाना बना लिया है।
है।
वे हाथों में तख्तियां लेकर सरकार से अपनी मांग मनवाए बिना वापस नहीं जाने का ऐलान कर रहा है। इनका आरोप है कि इनसे वही काम लिया जाता है जो रेगुलर पुलिसकर्मी से ली जाती है। यहाँ तक कि नक्सली ऑपरेशन में भी इन्हें ले जाया जाता है, लेकिन उनके और रेगुलर पुलिसकर्मियों के तनख्वाह में आसमान जमीन का फर्क है। सहायक पुलिसकर्मियों ने राजभवन और सी एम आवास के सामने अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन का भी मन बनाया है। इधर उस मुद्दे पर झारखंड सरकार में मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि कोई रास्ता निकालने की कोशिश की जाएगी, लेकिन हठपूर्वक सरकार पर दबाव बनाना गलत है। सरकार ने संविदा का रिन्यूअल किया है, यह दो हज़ार बाईस तक है। साथ ही इन पुलिसकर्मियों ने संविदा पर अपनी सहमति भी दी थी। इसके लिए एक पांच सदस्यीय कमेटी भी बनाई गई। अब उसी की रिपोर्ट पर सरकार फैसला लेगी। झारखंड के जमशेदपुर में खुलेगा पूर्वी भारत का पहला जनजाति विश्वविद्यालय, बंगाल और ओडिशा के छात्रों को मिलेगा लाभ। झारखंड सरकार जनजाति विश्वविद्यालय स्थापित करने की दिशा में तेजी से कदम बढ़ा रही है। यह पूर्वी भारत का एक पहला जनजाति विश्वविद्यालय होगा। जमशेदपुर के गालूडीह और घाटशिला के बीच इस विश्वविद्यालय के निर्माण की योजना है। इसके लिए आरंभिक तौर पर बीस एकड़ जमीन भी चिन्हित की जा चुकी है। विश्वविद्यालय के निर्माण का उद्देश्य जनजातीय भाषा और आदिवासी समुदाय की समृद्ध सांस्कृतिक परंपरा को सहेजने, उन पर शोध करने तथा आदिवासी समाज के मेधावी विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करना है। रांची में एक दिन पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में संपन्न जनजातीय परामर्शदात्री समिति की बैठक में विश्वविद्यालय निर्माण पर विस्तार से चर्चा हुई थी। सरकार जल्द ही इस संबंध में अध्यादेश लाकर विश्वविद्यालय निर्माण की प्रक्रिया शुरू करने वाली है। झारखंड की बीमार कंपनियों के पूर्ण उद्धार के लिए केंद्र सरकार गंभीर, महेंद्र नाथ पांडे ने कहा। झारखंड की सभी बीमार कंपनियों को पूर्ण उद्धार के लिए केंद्र सरकार गंभीर है और भारी उद्योग मंत्रालय इस मामले में गंभीरता के साथ विचार कर रहा है। यह बात भारत सरकार के भारी उद्योग मंत्री महेंद्र नाथ पांडे ने कही। गुरुवार को जमशेदपुर में महानगर भाजपा की ओर से आयोजित प्रबुद्ध जन सम्मेलन में भाग लेने पहुंचे थे। यहां उन्होंने भारी उद्योग लगाने की संभावनाओं पर बातें रखी। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि जमशेदपुर का नाम वे छात्र जीवन से सुनते आ रहे हैं, पहली बार यहां आने का मौका मिला। टाटा स्टील कंपनी और शहर पूरे देश के लिए प्रेरक है। उन्होंने कहा कि उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने कई योजना लॉन्च की है। इसके तहत उद्यमियों को नया उद्यम स्थापित करने में पूरा सहयोग मिलेगा। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम के सोलह सौ शिक्षक रोजाना रहते हैं अनुपस्थित, इस तरह सच आया सामने।
स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा बायोमेट्रिक्स हाजिरी को लेकर की गई समीक्षा बैठक में पूर्वी सिंहभूम जिले के सोलह सौ शिक्षकों के रोजाना अनुपस्थित होने की बात सामने आई है। इसे लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने नाराजगी जाहिर की है। इसके बाद पूर्वी सिंहभूम जिला का शिक्षा विभाग रेसुआ जिला शिक्षा अधिकारी एस डी तिग्गा ने सभी स्कूलों को पत्र लिखकर स्थिति स्पष्ट करने का आदेश दिया तथा सोलह सौ शिक्षकों के वेतन पर रोक लगा दी है। मालूम हो कि सरकारी शिक्षक, परा शिक्षक के अलावा शिक्षा विभाग के सभी कर्मियों को बायोमेट्रिक्स हाजिरी बनाना अनिवार्य है। आप सबको बता दूं कि इतनी संख्या में शिक्षकों के अनुपस्थित में तकनीकी गड़बड़ी है। इस संबंध में जानकारी देते हुए झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ के पूर्वी सिंहभूम जिला अध्यक्ष अरुण कुमार सिंह ने बताया कि बायोमेट्रिक्स टैब में छुट्टी भरने, प्रतिनियुक्त स्थल पर कार्य करने के बाद ऑन ड्यूटी भरने का कोई विकल्प नहीं है। इस कारण इतनी बड़ी संख्या में शिक्षकों को अनुपस्थित दिखाया जा रहा है। इससे शिक्षक परेशान हो रहे हैं। शिक्षकों के वेतन पर रोक लगाना कोई निवारण नहीं है। इस समस्या का निवारण किया जाना चाहिए। जरूरतमंदों तक नहीं पहुंच रहा है योजनाओं का लाभ, मंत्री ने कहा। राज्य में जरूरतमंदों को सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं मिल रहा है। झारखंड में हिंदी, भोजपुरी और मगही को एस एस सी परीक्षा में क्षेत्रीय भाषा का दर्जा नहीं दिए जाने का मामला राज्य सरकार के संज्ञान में है। मुख्यमंत्री स्तर से शीघ्र ही इस पर सकारात्मक निर्णय लिया जाएगा। ये बातें प्रदेश के वित्त एवं आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने कही। वे गुरुवार को स्थानीय परिसदन में संवाददाताओं से बात कर रहे थे। कहा, राज्य के सभी लोगों को रोजगार देना सरकार की जिम्मेदारी है। मंत्री ने बताया कि झारखंड के पंद्रह लाख राशन कार्डधारियों को अनाज उपलब्ध कराने के लिए वे सभी जिलों का भ्रमण कर रहे हैं। कहा कि जिस अपेक्षा के साथ झारखंड सरकार का गठन हुआ था, इसके अनुरूप विकास नहीं होने का बहुत दुख होता है। यही नहीं, जरूरतमंदों को सरकारी योजना का लाभ भी नहीं मिल रहा है। मंत्री ने बताया कि पूरे झारखंड में साठ वर्ष से अधिक तीन लाख पैंसठ हजार जरूरतमंदों को वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन और विकलांग पेंशन देने की योजना सरकार ने बनाई है। इसके बावजूद लोहरदगा उपायुक्त को छोड़ कोई उपायुक्त इसमें विशेष रुचि नहीं दिखा रहा है। इसे लेकर वे समाज कल्याण मंत्री से मिलकर आवश्यक पहल करने की मांग करेंगे। मौके पर दीनानाथ तिवारी, राम आशीष पांडे, रुद्र शुक्ला, मिथिलेश सिंह समेत कई कांग्रेसी कार्यकर्ता मौजूद थे। झारखंड के पड़ोसी राज्य में बम्पर बहाली, शुरू हो गया ऑनलाइन आवेदन। अच्छी नौकरी की तलाश में जुटे झारखंड के शिक्षित युवाओं के लिए अच्छी खबर है। पड़ोसी राज्य बिहार में राज्य प्रशासनिक सेवा के विभिन्न पदों पर बम्पर बहाली होने जा रही है। इसमें झारखंड के युवा भी भाग ले सकते हैं। बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बी पी एस सी की सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए गुरुवार से ही ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गया है। एक दर्जन से ज्यादा विभागों में पाँच सौ पचहत्तर पदों पर नियुक्ति होनी है। इसमें अब बिहार प्रशासनिक सेवा के अनुमंडल पदाधिकारी, वरीय उप समाहर्ता और पुलिस उपाध्यक्ष पद भी शामिल हो चुका है। बिहार लोक सेवा आयोग के अनुसार तीस सितंबर से अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर रहा है। आप सबको बता दूं कि पाँच नवंबर तक अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन में दिए गए कॉलम में यदि अभ्यर्थी आरक्षण का दावा नहीं करते हैं तो उन्हें आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। आरक्षण केवल बिहार के अस्थायी निवासियों के लिए ही होगा।
झारखंड हाईकोर्ट ने विधि विज्ञान प्रयोगशाला में रिक्त पदों को तीन माह में भरने का दिया निर्देश। झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य के विधि विज्ञान प्रयोगशाला में रिक्त पदों को तीन माह में भरने का आदेश दिया है। इस संबंध में कोर्ट ने जे पी एस सी और जे एस एस सी को जल्द से जल्द प्रक्रिया पूरी करने के लिए कहा है। कोर्ट ने इस पर गृह सचिव से एक्शन प्लान भी मांगा है। आप सबको बता दूं कि गुरुवार को अदालत में धनबाद जज हत्याकांड मामले की सुनवाई हो रही थी। इसी मामले के साथ एफ एस एल में सुविधा बढ़ाने और रिक्त पदों पर नियुक्ति के मामले में सुनवाई हुई। अदालत ने गृह सचिव की ओर से दाखिल शपथ पत्र को कड़ी नाराजगी जताते हुए उसे खारिज कर दिया और अगले सप्ताह एफ एस एल के निदेशक और गृह सचिव को कोर्ट में पेश होने का आदेश दिया। अदालत ने इस बात को लेकर कड़ी नाराजगी जताई है कि जब कोर्ट ने उन्हें छह माह में एफ एस एल के मामले में सारी प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दिया था तो उनकी ओर से छह माह में सिर्फ फंड रिलीज करने के बात क्यों कही गई। झारखंड कृषि विभाग की स्कीम में भारी गड़बड़ी, बिना आदेश पच्चीस करोड़ रुपए हुए खर्च, सी एम ओ ने दिए जांच के आदेश। मुख्यमंत्री सचिवालय ने कृषि विभाग की टारगेटेड राइस फेलो स्कीम की जांच का आदेश दिया है। मुख्यमंत्री जन शिकायत कोषांग में सिल्ली के मयंक भूषण ने टरफा योजना में गड़बड़ी की शिकायत की थी। इसके आलोक में सचिवालय के अवर सचिव राममूर्ति सिंह ने विभागीय सचिव को जांच कराने को कहा है। आरोप लगाया है कि लगातार तीन साल तक बिना राज्यादेश के काम करा लिया गया है। यह काम कृषि विभाग से कराया गया था। पिछले वित्त वर्ष में योजना की राशि निकालने के लिए राज्यादेश भी निकाला गया था। इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को निकाले गए राज्य राज्यादेश से राशि की निकासी नहीं हो सकी। यह राशि लैप्स हो गई। करीब पच्चीस करोड़ रुपए का काम बिना आदेश के करा दिया गया है।
दोस्तों, चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि खबरों का अपडेट आपको मिलता रहे। इसके साथ ही आज की खबरों में बस इतना ही। हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।